सभी साथियों को मेरा नमस्कार। आई होप आज जो आपका जर्नल हिंदी का क्वेश्चन पेपर हुआ है, बहुत बेहतरीन हुआ होगा। आज मैं आपको इस वीडियो में तीन से दो डीजे जो हिंदी क्वेश्चन पेपर है, इसे शो कर रहा हूँ। तो इसमें आपका फर्स्ट एमसीक्यू क्वेश्चन है, हरिऔध की ठेठ हिंदी का ठाट कृति की विधा है। तो साथियों, ऑप्शन आपका सेकंड सही है, यह एक उपन्यास विधा की कृति है। भूले बिसरे चेहरे कृति के लेखक हैं, इसका आंसर आप मुझे कमेंट में बताएँगे। वासुदेव शरण अग्रवाल लेखक हैं, तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही है इसमें, भारत की एकता। आलोचना साहित्य कालिदास की लालित्य योजना के लेखक हैं, तो थर्ड ऑप्शन सही है, हरिशंकर परसाई। इंद्रजाल कहानी के लेखक हैं, ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद। अगला क्वेश्चन है आपका, सुमित्रा नंदन पंत का काव्य संकलन है, तो वीणा है साथियों, ऑप्शन आपका फोर्थ सही है। प्रगतिवादी, प्रगतिवाद युग के कवि हैं, तो नागार्जुन हैं आपके, ऑप्शन नंबर आपका सेकंड सही है। प्रयोगवादी कवि नहीं हैं, तो साथियों शिव मंगल सिंह सुमन नहीं हैं, ये आपके हैं प्रभाकर माचवे, मुक्तिबोध और अज्ञेय। मैथिली शरण गुप्त की रचना है, तो भारत भारती आपका ऑप्शन फर्स्ट ही सही है। माँ महावृक्ष के नीचे काव्य कृति है, इसका आंसर मुझे आप कमेंट में सेंड करेंगे, क्योंकि अगर आप स्पेशली इंग्लिश की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। और ये तो मैं पार्ट टाइम थोड़ा सा आपको बता रहा हूँ। आइए और भी जो क्वेश्चन पेपर है ये पूरा मैं आपको शो करता हूँ थोड़ी अच्छी क्वालिटी के साथ। तो ये रहा साथियों अगला क्वेश्चन, ठीक है। थोड़ा सा आपको विजिबल नहीं हो पा रहा होगा क्योंकि जिन्होंने क्वेश्चन पेपर भेजा है मेरे पास सही से ये आ नहीं पाया है। अब ये उन लोगों के लिए शो कर रहा हूँ जो आगे 2025 में board exam देंगे, तो वो देख सकते हैं कि किस प्रकार का ये क्वेश्चन पेपर रहा है। ठीक है साथियों, तो थोड़ा सा मैं वीडियो को जल्दी ही स्टॉप करूँगा। ये आपके खंड काव्य से क्वेश्चन है, उसके बाद ये खंड ख आपका संस्कृत से है। यह आपको एक किसी मुहावरे को अपने सेंटेंस में यूज करना है। उसके बाद यह आपका अनसीन पैसेज है।
उसके बाद यहाँ कह रहा है होमोफोन्स आप कह सकते हैं सूर और सुर। सूर माने तो आप जानते हैं बहादुर होता है या वीर आप कह सकते हैं, सूरवीर आपने सुना होगा तो सुर देवता आप कह सकते हैं। तो शायद मेरे अकॉर्डिंग बहादुर और निश्चर, राक्षस भी होता है सुर माने। तो बताइएगा शायद सा आंसर सही है क्या? भवन और भुवन, भवन माने आप जानते हैं घर होता है, भुवन माने शायद संसार होता है, तो इसमें भी सा आंसर सही हो सकता है। यहाँ में आपको पर्यायवाची लिखने हैं। उसके बाद यहाँ कह रहा है जिसके समान कोई दूसरा ना हो तो अद्वितीय आप कह सकते हैं, और आंसर शायद फर्स्ट आपका सही है। जो सब कुछ जानता हो उसे सर्वज्ञ कहते हैं, ओमनिसाइंट, यानी कि डी ऑप्शन सही है। इनमें से दो वाक्यों को आपको शुद्ध करना है, तो राधा ने पत्र पढ़ा होना चाहिए, मेरे लिए फल लाओ या मेरे लिए फल लेकर आओ, ऐसे आप लिख सकते हैं। उपरोक्त कथन सही है, अंक की बिंदी होना चाहिए था। तो ये था साथियों आपका क्वेश्चन पेपर, श्रृंगार रस अथवा शांत रस, लक्षण और उदाहरण सहित, अनुप्रास अलंकार या रूपक अलंकार। तो बताइए कैसा रहा था आपका क्वेश्चन पेपर। ये आपका लेटर है या छात्रवृत्ति के लिए आप एक आवेदन पत्र भी लिख सकते हैं, और ये आपसे ऐसे यानी कि निबंध पूछे हैं। बढ़ती जनसंख्या तथा रोजगार की समस्या, मैंने इंग्लिश में इसे आप लोगों को प्रोवाइड किया हुआ है। पर्यावरण संरक्षण की आवश्यकता इंग्लिश के लिए ये भी इम्पोर्टेंट है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।